वेल दोस्तों सिधार्ट और शेहनाज की डेट की पूरी अपडेट लेकर आई हूँ आपके लिए कहा गए थे सिधार्ट और शेहनाज और किस तरह से उन्होंने अपनी संडे इवनिंग को स्पेंट किया है एक एक मिनट की खबर बताने वादी हूँ आपको इस वीडियो में लेकिन अगर अभी तक आपने हमें सुस्क्राइब नहीं किया है तो what are you waiting for? प्लीज हमें सुस्क्राइब कर लिए जो बेल आइकन को दबाना बिलकुल बिलकुल भी ना भूले वेल आप लोग शेहनाज की इन पिच्चर को देखकर जो शेहनाज ने अपने कल इंस्टाग्र पर उन से मिल ले गए थे आप सभी को बता होगा कि जैसमीन और सिधार बहुत अच्छे दोस्त हैं और ऐसे में सिधार शुकला शेहनाज को लेकर जैसमीन के घर गए थे वहाँ पर दोनों ने उसको विच करा उसके साथ टाइम स्पेंड करा और उसके बाद रस्ते में एक सभाटी के पास एक सदार का ढाबा पड़ता है जहां पर सदार की फेवरेट पाव भाजी मिलती है वेल आपको पता होगा इस पाव भाजी का जिक्व सदार ने बिग बॉस के दौरान भी किया था अब वहां से उनोंने पाव भाजी ली या नहीं ली इस बात के मुझे पूर बताँंगी और मैं आपको यह ऊचाप्षीज दिखाना चाहूंगी यहां पर शेहनास की पिचर्थ है और मेरे पास वह पिचर्थ है जिस में यह प्रूफ कर दूंगी आपको कि यह गिर्गाम चौपाथी की पिचर्थ है। पहले देखिए आ दो हम हो लोगें को दिखाना ज़रूर चाहनु लिए यह वो पिच्चर्स हैं जो कल शेहनाज ने शेयर की थी यह सेम भई पिच्चर है और एक और पिच्चर आप लोगों को मैं दिखाना चाहूंगी क्योंकि सिधात और शेहनाज की जब बात होती है तो मेरी कोशिश रहती है कि मैं आप लोगों तक एक-एक खबर एक-एक चीज लेकर आऊं जिससे आप लोगों को यकीन हो सके कि जो भी मैं खबर आपके लेकर आती हूं वो पूरी तरह से ऑथेंटिक होती है और इसलिए मैं आपको विद प्रूफ यह दिखाना चाहूंगी और शेहनास के पिचर में एक खास चीज अगर आप लोगों ने गौर से देखी हो तो एक मटका दिख रहा था उनकी इस स्टोरी में और वो था यह मटका आपको दिख रहा होगा यह मैं बहुत दूर के फोटोग्राफ है मैं अगर जूम करूंग इसा बेरी हुज मटका पहुचाना चाहती थी सद्धात और शेहनास की डेट की कबर उनकी फर्स डेट जो उन्होंने संदे की रात को इंजॉय करी वेल आपका क्या कह रहा है इस बारे में कमेंट में जरूर लिख कर बताएं क्योंकि मुझे लगता है कि टोलर्स हेटर्स चाहे जो भी कहें यह दो स्क्राइब कर दीजे और बेला आइकन के दबाहना विल्कुल भी ना भूले गुर्बाय गाइज